Hello everyone, welcome to Krishna study point. एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है। Revision of mathematics की क्लासेस चल रही हैं और इसी क्रम में हम आपको प्रतिचित्रण यानी कि मैपिंग और function के बारे में बताने जा रहे हैं। तो इससे पहले हमने relation को पढ़ लिया है और relation की वीडियो यदि आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप लोग पहले relation वाली वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि relation से काफ़ी चीज़ें इसमें function में प्रयोग की जाती हैं। इसी क्रम में मैं आप लोगों से फिर से कहूँगा कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए जिससे आपको आने वाली वीडियो समय से मिलती रहें। आप लोग कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा कि इस प्रकार के इस मेथड से आपका revision आसानी से, सरलता से, सुगमता से हो पा रहा है या नहीं, अन्यथा किसी दूसरे विकल्प पर हम जा सकते हैं। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले तो मैं इसी में आपको कुछ कहना चाहूँगा कि जो मैंने हेडिंग यहाँ पर लगाई हुई है, प्रतिचित्रण और फलन, ये दो शब्द दोनों एक ही बात होती है, मैपिंग या function, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर होता है जिसको मैं अभी परिभाषा देते वक्त आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, चलिए, जब हम relation की बात करते हैं तो संबंध जो है वो इतना लचीला और बड़ा होता है कि एक का अनेक से तथा अनेक का एक से संबंध स्थापित हो जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो relation का एरिया है वो बहुत ही ब्रॉड है, बहुत ही व्यापक है। लेकिन अब हम क्या करने जा रहे हैं, मैपिंग या function के अंतर्गत एक विशेष प्रकार के संबंध का यानी relation का ही स्टडी करते हैं, अध्ययन करेंगे, जिसमें हम क्या करते हैं, अवयवों को इतनी फ्रीडम नहीं देंगे, स्वतंत्रता नहीं देंगे कि वो चाहे जैसे काम चल जाए। ध्यान दीजिएगा, जहां हम कार्टेशियन प्रोडक्ट की बात कर रहे थे तो ए क्रॉस ए, उसमें और भी ज़्यादा स्वतंत्रता थी, उसमें से भी हमने कुछ बाउंडेशन लगाते हुए relation की बात कर ली। और अब जब relation में भी कुछ बाउंडेशंस के साथ हम जब आएंगे तो हम कहेंगे कि वो एक क्या है, मैपिंग है या function है। तो <clears throat> क्या कहने जा रहे हैं, लेट कर लेते हैं। लेट ए कोई सेट है, मान लीजिए वन टू थ्री फोर, परिभाषा समझाने की बात कर रहा हूँ मैं। बी है one three five seven nine ten और ट्वेल्व। ठीक है, अब मान लीजिए कि कोई relation है आर ए टू बी में, जो कि इस टाइप से परिभाषित है कि सारे के सारे एक्स कॉमा वाई हैं और कुछ इस प्रकार से हैं कि y की value two x plus one है, एक्स ए से है और वाई बी से है। ये बात हो गई relation की। इसका मतलब हो गया कि आर के अंतर्गत कौन-कौन आएंगे, y की वैल्यू होनी चाहिए टू एक्स प्लस वन के फॉर्म में, तो आर की अंतर्गत आ जाएंगे one comma three, two comma five, three comma seven और फोर कॉमा नाइन।
अब आप देखिए कि ए के जो एलिमेंट्स हैं और बी के जो एलिमेंट्स हैं ये एक विशेष क्रम से बंधे हुए हैं, ये एक विशेष क्रम से बंधे हुए हैं। अब इसमें तीन बातें जो देखने लायक हैं वो ये कि आप केवल सेट ए पर निगाह डालिए, सेट ए का प्रत्येक एलिमेंट, ईच एलिमेंट यहाँ पर आपको मौजूद दिख रहा है, कोई छूटा नहीं है। तो पहली कंडीशन तो ये हो गई कि सेट ए के all element for all A belongs to A, ठीक है। दूसरी, ए में ऐसा कोई भी अवयव नहीं है जो बी के किसी अवयव से संबंधित नहीं है, जबकि बी में कुछ ऐसे एलिमेंट्स हो सकते हैं जो उससे रिलेटेड ना हो। यानी कि बी में ऐसा ए का कोई अवयव नहीं है जो उसका बी में कोई ना कोई जुड़ने वाला व्यक्ति नहीं है, संबंध वाला व्यक्ति नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ए के for all A belongs to A एक एग्जिस्ट करना चाहिए बी, जो कि किसमें होगा, बी में, ठीक है। तो ऐसे टाइप के relation को ही हम मैपिंग कह देते हैं, ठीक है। और अच्छे से अब इस परिभाषा को देख लेते हैं, क्या लिखेंगे। माना दो ए और बी अरिक्त यानी कि नॉन एम्प्टी सेट हैं। कैसे हैं? नॉन एम्प्टी सेट हैं। अगर मैं इसको मैथमेटिकली लिखता तो मैं लिख सकता था A is not equals to phi and also is not equals to B, यानी कि ए और बी दो नॉन एम्प्टी सेट हैं। अब यदि किसी नियम अथवा relation एफ के द्वारा, ठीक है, कोई relation है कौन, एफ के द्वारा सेट ए का प्रत्येक एलिमेंट सेट बी के एक निश्चित और यूनिक एलिमेंट से, यानी एक और केवल एक एलिमेंट से रिलेट कर रहा है, तो एफ को ए से बी में मैपिंग कहते हैं, ठीक है। यानी F such that A to B, या यूँ भी लिख सकते हैं कि ए से बी की तरफ कौन मैप कर रहा है, एफ मैप कर रहा है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। यानी कि एफ के द्वारा x belongs to A, y belongs to B से संबद्ध हो जाता है। अगर हम इसको वेन आरेख के रूप में बनाएं तो ये था ए, ये था बी और ये था आपका एफ, ये था ए के मेंबर एक्स और ये था वाई। इस प्रकार से हम इसकी परिभाषा दे सकते हैं। यानी कि एफ एक ऐसा संबंध जो ए के मेंबर को बी के मेंबर से जोड़ता है और ए में कोई भी मेंबर खाली नहीं बचना चाहिए, यानी प्रत्येक ए का अवयव कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप से बी के किसी न किसी एक अवयव से जुड़ा है। तो हम कह सकते हैं कि एफ जो संबंध था वही क्या है, एक मैपिंग है।
अच्छा, अब यहीं पर मैं देखिए दो डिफरेंस आपको बता रहा हूँ, मैपिंग और function के, यानी प्रतिचित्रण और फलन के बीच में। जब हम ये जो दो सेट आपने लिए थे F such that A to B, तो ये जो दो आपने सेट लिए हैं, ये सेट अगर रियल नंबर और कॉम्प्लेक्स नंबर इन दोनों से ही हों, यानी वास्तविक संख्याएं और सम्मिश्र संख्याएं, इनके ही सेट हों, तब, और ये दोनों के दोनों सेट की बात हो रही है, यानी real to complex, complex to real, real to real, complex to complex, ये ये इतने सारे इसमें बन सकते हैं, ठीक है ना। तब हम इसको कह सकते हैं, इसी प्रकार की मैपिंग को कह सकते हैं function. ध्यान दीजिएगा मेरी इस बात पर, फलन सभी नहीं होते हैं, फलन यानी function केवल वो हैं जिसमें आप are to are या are to सी या सी टू are इस तरीके से किसी मैपिंग को डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप उसे function कहेंगे या फलन कहेंगे, ये बात आप अच्छे से समझिए, रियल नंबर और कॉम्प्लेक्स नंबर। तो ये परिभाषा हो गई है function की, आप लोग समझ गए होंगे। इसका मतलब ये हुआ कि मैपिंग एक बहुत बड़ा शब्द है, मैपिंग के अंतर्गत कहीं एक छोटा सा हिस्सा function है जिसके अंतर्गत आर और सी यानी कि रियल और कॉम्प्लेक्स नंबर की फैमिलीज आती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ टेक्निकल पॉइंट एक आता है इमेज और प्री इमेज, इसको समझ लेते हैं। एक होता है इमेज और एक वर्ड होता है प्री इमेज, ठीक है। इसको कहते हैं प्रतिबिंब और इसको कहते हैं पूर्व प्रतिबिंब, ठीक है। कई बार मैं कह चुका हूँ हिंदी मीडियम छात्रों को कि आप लोग इंग्लिश में भी पढ़ा करिए, जिससे आपको आगे चलकर कोई दिक्कत ना हो। अब मान लीजिए यदि समुच्चय ए का कोई एलिमेंट x है, प्रतिचित्रण f के द्वारा, ये x है, प्रतिचित्रण जो है हमारे पास मैपिंग है f, और f के द्वारा ये b का कोई एलिमेंट है y, इससे रिलेट हो रहा है, तो ये जो y है उसको तो हम x का क्या कहते हैं, इमेज कहते हैं, प्रतिबिंब कहते हैं। जबकि x को y का क्या कहेंगे, प्री इमेज कहेंगे, ठीक है। X को f के अंतर्गत क्या कहेंगे, y का प्री इमेज कहेंगे, ठीक है। यदि y belongs to B mapping f के अंतर्गत, मैपिंग f के अंतर्गत x belongs to A का इमेज है, ठीक है, प्रतिबिंब है, तब इस तथ्य को हम कैसे लिखेंगे, y equals to F x, ठीक है।
अब आपको दो बातें याद रखनी है। पहला एक क्या कि यदि ए से बी में एफ कोई मैपिंग है, F such that A to B, ठीक है, तब समुच्चय ए के, यहाँ लिख देता हूँ, समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एफ प्रतिबिंब अवश्य होगा, यानी इमेज अवश्य होगा। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि सेट ऐसे ही बना लेता हूँ मैं एक बार, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ऐसे एफ हमने मैप किया हुआ, ये ए है ये बी है, यानी यहाँ के ईच एलिमेंट का इमेज इधर की तरफ तो मिलेगा, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि बी के सारे के सारे एलिमेंट्स का यहाँ पर कोई प्री इमेज मिल जाए। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, सेट ए के किन्हीं भी दो अथवा दो से अधिक एलिमेंट का बी में एक ही इमेज तो हो सकता है, लेकिन बी के किन्हीं भी दो अथवा दो से अधिक एलिमेंट का ए में एक ही प्री इमेज नहीं हो सकता। इस बात को थोड़ा और अच्छे से एक फिगर से समझ लीजिए। मान लीजिए मेरे पास ए में सेट थे वन टू थ्री और मेरे पास बी में सेट थे ए बी सी। हम क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? हम कह रहे हैं कि ए के किन्हीं दो एलिमेंट की इमेज तो एक हो सकती है, ठीक है, ये ए था ये बी था, ए के किन्हीं दो एलिमेंट की इमेज, यानी कि इमेज कहाँ मिलेगी हमको, बी में मिलेगी, तो वहाँ तो आपको एक इमेज मिल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि बी के किन्हीं दो एलिमेंट का प्री इमेज वो एक ही मिल जाए, या यूँ कह लीजिए कि किसी सेट ए के एक एलिमेंट की दो इमेज कभी नहीं होंगी। ठीक है, तो ये बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा, आगे चल करके और अच्छे से आपको क्लियरली समझ में आने लग जाएंगे। अब बात करते हैं हम डोमेन, सह डोमेन यानी कि कोडोमेन और रेंज यानी कि परिसर। ठीक है, इनकी पहले भी किया था हमने इसके बारे में। मान लीजिए कि एफ ए टू बी कोई मैपिंग है, मैं बार बार देखिए मैपिंग ही कहूँगा, ध्यान दीजिएगा इस बात को कि जब हम ए और बी यानी कि अपनी तरफ से ले रहे होते हैं कुछ अननोन वेरिएबल के रूप में, तो मैं उसको हमेशा क्या कहूँगा, मैपिंग कहूँगा, और मैपिंग ही करी कहिए ज़्यादातर आप भी, तो ज़्यादा बेहतर रहेंगे आप, आगे चल करके आपको इसके बेनिफिट्स मिलेंगे जब आप ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में देख रहे होंगे। तो चलिए, कोई मैपिंग है एफ जो कि ए से बी तक जा रही है। अब क्या करना है, ये जो ए सेट है, सेट ए जो है वो क्या कहलाएगा, वो एफ का डोमेन कहलाएगा या प्रांत कहलाएगा, यानी डोमेन ऑफ एफ कहलाएगा, प्रांत भी कहते हैं इसको हिंदी में, ठीक है। और जो बी है, सेट बी, यही सेट बी आपका क्या कहलाएगा, कोडोमेन कहलाएगा, कोडोमेन कहलाएगा यानी कि सह प्रांत कहलाएगा, ठीक है। अब रेंज क्या है, रेंज में बी के वो एलिमेंट्स, सेट बी के यानी कोडोमेन के वे एलिमेंट्स जो कोई ना कोई इमेज हैं वो कहलाएंगे, यानी कि बी के element for all A belongs to B, A is image, ठीक है, वो कोई ना कोई इमेज रहा है तो वो क्या कहलाएगा आपका, रेंज कहलाता है, या क्या कहलाएगा, परास कहलाता है, हिंदी में इसको परास भी कहते हैं, ठीक है। यानी कि रेंज में कौन-कौन से एलिमेंट्स आएंगे, कैसा सेट आएगा, यानी उन सभी एलिमेंट्स ए का सेट जो कहाँ के होंगे, बी के होंगे, और वो क्या हैं, वो इमेज हैं, यानी डोमेन के किसी एक एलिमेंट की इमेज हैं। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप, ध्यान देने लायक क्या-क्या पॉइंट है। अगर एफ एक्स किसी वेरिएबल एक्स का एक function है, ठीक है, एक्स का function है, तब पहली बात कि जो एफ का डोमेन है, ठीक है, डोमेन ऑफ एफ वो बराबर हो जाएगा किसके, यानी कि एक्स के वे सभी मान, एक्स के सभी रियल वैल्यूज, जब function कह रहे हैं तो रियल वैल्यूज, ठीक है, एक्स के सभी रियल वैल्यूज जिनके लिए एफ क्या होगा, परिभाषित होना चाहिए, परिभाषित होगा, ठीक है, उनका सेट हो गया डोमेन। जबकि अगर हम रेंज की बात करें, परिसर की बात करें, इसमें आपके वो सारे एलिमेंट्स का सेट आ जाएगा जिसमें डोमेन के एक्स के सभी एफ एक्स, ठीक है, यानी उससे जुड़ने वाले सभी आ जाएंगे। और क्या याद आपको रखना है, ध्यान दीजिएगा कि कोई मैपिंग एफ, मैपिंग एफ का डोमेन कैसा हो, फाइनाइट हो, ठीक है, परिमित हो, तो एफ एक्स के डोमेन के जो एलिमेंट हैं उनके इमेज को अलग-अलग लिख करके दिखाते हैं, ठीक है ना। डोमेन अगर कैसा है, फाइनाइट है, तो आपको जो, अ, कोडोमेन को दिखाना पड़ेगा, यानी इमेज वाले, रेंज वाले लोगों को उसको दिखाना पड़ेगा, तो सेट में हम सारे एलिमेंट्स को अलग-अलग करके दिखाएंगे। जबकि यदि वो फाइनाइट नहीं है, इनफाइनाइट है, तो ऐसी स्थिति में हम उसको एक फॉर्मूले के रूप में यानी सेट बिल्डर फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। आगे आप देख पाएंगे इनको कैसे लिखते हैं।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम ज़रा। अगर हमारे पास क्रमित युग्म हो, ठीक है, तब हम उसको कैसे कहते हैं? क्रमित युग्म में ऑर्डर्ड पेयर, ठीक है, ऑर्डर्ड पेयर अगर हो तो आप मैपिंग को कैसे डिफाइन करते हैं? मान लीजिए कि वही ए और बी जो हैं वो दो नॉन एम्प्टी क्या हैं, सेट हैं, ठीक है। अब एफ जो है वो ए से बी में कोई relation है, ए टू बी में, इसका मतलब साफ हो गया कि एफ जो है वो सबसेट है ए क्रॉस बी का, यानी Cartesian product of A cross B का। तब relation ए से बी में एफ ए से बी में एक मैपिंग कहलाएगा इफ, कब कब, पहला for all A belongs to A there exist, there exist, या इसको हम ऐसे उल्टा ही करके भी सिंबल बना देते हैं there exist का, there exist B belongs to B, ठीक है। और किस प्रकार से अस्तित्व में है कि ए कॉमा बी कहाँ होने चाहिए, एफ में होने चाहिए। भाई वो relation था तो उसी में दोनों पेयर ऑर्डर्ड पेयर मिलने चाहिए। पहला एलिमेंट यानी ए कहाँ का मेंबर है, ए का है। और इसमें ध्यान देने वाली बात है कि इसमें लिखा हुआ है फॉर ऑल, यानी ए के सारे एलिमेंट के लिए ये डिफाइन होना चाहिए, जबकि बी में मैंने कहीं भी सारे एलिमेंट की बात फॉर ऑल की नहीं कर रहा हूँ। बी में आपके एलिमेंट्स खाली हो सकते हैं, लेकिन ए में कोई एलिमेंट खाली नहीं बचना चाहिए, यहाँ फॉर ऑल की कंडीशन है, ठीक है। दूसरी बार में ये कह सकते हैं हम कि अगर ए कॉमा बी जो है वो एफ में है और ए कॉमा सी भी एफ में है, इसका साफ और सीधा सा मतलब है कि बी इक्वल्स टू कौन है, सी है, ठीक है। बी इक्वल्स टू कौन है, सी है। यानी जो ए का एलिमेंट है ए, उसकी कोई दो इमेज नहीं होंगी, एक ही इमेज होगी, ठीक है। तो ये बी और सी क्या है, ये इक्वल बात है, इसीलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया ऑर्डर्ड पेयर के अंतर्गत। इसमें भी अगर डोमेन की बात करोगे तो डोमेन ऑफ एफ कौन हो जाएगा, वो सारा का सारा सेट हो जाएगा जिसमें ए एलिमेंट है और ए कॉमा बी कहाँ के मेंबर हैं, एफ के मेंबर हैं, ठीक है। और अगर यहाँ पर रेंज की बात करोगे तो रेंज में वो सारे के सारे बी आ जाएंगे, जहाँ ए कॉमा बी एक एफ यानी relation के मेंबर हैं। चलिए अब देखते हैं कि हमने कितनी बातें सीख ली हैं। इसका मतलब साफ हुआ कि ये ए एक सेट था, बी एक सेट था, एफ कोई मैपिंग है, तो वन टू थ्री फोर मान लीजिए यहाँ चार हैं और यहाँ पर A B C D E यहाँ पर पाँच हैं। तो इसका मतलब साफ है कि ए के प्रत्येक एलिमेंट की कोई ना कोई इमेज होनी चाहिए। लीजिए मैंने बना ली, ठीक है, पहली बात, कोई ए में एलिमेंट खाली नहीं होना चाहिए। दूसरी कंडीशन कि किन्हीं भी दो एलिमेंट की ए के अंतर्गत तो एक इमेज हो सकती है, लेकिन किसी एक ही एलिमेंट की, जैसे मैंने यहाँ ये कर दिया, यानी थ्री की इमेज बी भी हो गया और ई भी हो गया, ये पॉसिबल नहीं है, तब ये function नहीं कहलाएगा, तब ये मैपिंग नहीं रह जाएगा। ठीक है ना, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये ठीक है। ठीक है, तो ये आपकी मैपिंग की डेफिनेशन हो गई। अब चलिए एक क्वेश्चन देख लेता हूँ, इसके एग्जाम्पल के रूप में बताइएगा। आपको बताना है कि f such that R to R, real to real. अब ये एफ क्या हो गया, मैपिंग है कि function है? function हो गया है, मैपिंग तो ऑल्सो है, each function is also a mapping. ठीक है, f x equals to log x कह रखा है इन्होंने और पूछा है कि क्या ये मैपिंग है या नहीं है, बताइए। एफ आर से आर पर मैप कर रहा है, पूरा का पूरा रियल नंबर से पूरे के पूरे रियल नंबर तक, यानी डोमेन भी कौन है, पूरा का पूरा रियल नंबर है, और कोडोमेन भी कौन है, पूरा का पूरा रियल नंबर है। आपसे कहा गया कि f x equals to log x क्या एक मैपिंग है, क्या वास्तव में एफ ऐसा ही कोई मैपिंग है कि जो रियल नंबर से रियल नंबर पर इस वैल्यू के साथ जा पा रहा है? <clears throat> तो चलिए देखते हैं। अब सोचिए कि रियल नंबर में ये आपका डोमेन हो गया ए, ये आपका डोमेन हो गया बी, यहाँ पर भी आपको रियल नंबर से लेना है, यहाँ पर भी आपको रियल नंबर से लेना है। यहाँ पर आप कब पहुँचेंगे, जब आप एफ एक्स को क्या लिख लेंगे, लॉग एक्स, यानी एक्स की वैल्यूज यहाँ से लेनी है और यहाँ पर लॉग लगा करके वैल्यू आ जाएंगे। यानी अगर मैं वन यहाँ से मैप कर रहा हूँ तो यहाँ पर वैल्यू किससे मैप हो रहा होगा, लॉग वन से। टू की बात करूँगा तो लॉग टू से। अब क्योंकि ये रियल नंबर है तो रियल नंबर में तो जीरो भी आ सकता है, माइनस वन भी आ सकता है। अब मैं जीरो के लिए डिफाइन करूँगा तो लॉग जीरो परिभाषित ही नहीं है। अब जब लॉग जीरो है ही नहीं है, यानी कि डोमेन के एलिमेंट अभी भी ऐसे हैं जीरो से लेकर के माइनस के इन्फिनिटी तक, जिनके लिए कोई इमेज ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है कोई डोमेन में। और जबकि ये हमारी एक क्या थी, शर्त थी कि डोमेन का ईच एलिमेंट का कोई ना कोई इमेज एग्जिस्ट करना चाहिए। तो यहाँ पर क्योंकि ऐसे एलिमेंट्स मिल रहे हैं, जीरो हो गया, माइनस वन हो गया, माइनस टू हो गया, पूरे ये सारे एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनमें आपका जो function है ये डिफाइन ही नहीं हो रहा है, इसीलिए एफ कोई मैपिंग are to are के लिए f x equals to log x नहीं है। ठीक है, ये कोई मैपिंग नहीं है। बात क्लियर हो गई। चलिए अब एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं हम इसके, फिर आगे बढ़ते जाते हैं।
मान लीजिए मेरे पास एक क्वेश्चन है, एफ आर टू आर इस प्रकार है कि f x equals to two x है, ठीक है, टू की पावर एक्स है। तो पहला तो ये पता कीजिए कि रेंज ऑफ एफ, ठीक है। दूसरा ये पता कीजिए कि x such that f x जो है वो वन है या नहीं है। और तीसरी बात ये पता करिए कि एफ एक्स प्लस वाई जो है क्या वो f x into f y के बराबर है। तीन बातों को हम एक ही क्वेश्चन से जानने की कोशिश करेंगे, are to are. <clears throat> चलिए, रेंज हमने क्या बताया था आपको, जो सब पर यानी दूसरे को डोमेन के ऐसे एलिमेंट्स जो इमेज हैं, है ना, जो डोमेन के किसी एक एलिमेंट की इमेज हैं। अब रियल नंबर से रियल नंबर पर ही जाना है हमको। ये ए है यानी कि रियल नंबर, ये बी है यानी कि रियल नंबर, एफ मैप कर रहा है जो कि क्या है, टू की पावर एक्स है, ठीक है। अब करिए ज़रा इसमें, अगर मैं यहाँ पर रियल नंबर लेता हूँ वन, तो मुझे यहाँ पर मिलेगा टू की पावर वन, जिससे ये मैप हो गया। टू की बात करूँगा तो ये टू की पावर टू, थ्री की बात करूँगा तो ये टू की पावर थ्री, इतने सारे आपके मेंबर्स मिलते जा रहे हैं। यानी टू की पावर वन का मतलब टू हो गया, टू की पावर टू का मतलब फोर हो गया, टू की पावर थ्री का मतलब एट हो गया, ठीक है। यानी यहाँ पर अच्छा माइनस की बात कर लो, अगर मैं जीरो की बात करता हूँ तो ये टू की पावर जीरो यानी वन मिल जाएगा। अगर माइनस वन की बात करूँ तब भी आपको मिल जाएगा वन अपॉइंट टू, ठीक है। यानी माइनस के लिए भी, प्लस के लिए भी, जीरो के लिए भी, सारे ईच रियल नंबर के लिए और कोई ना कोई इमेज यहाँ मिल रही है। और रेंज में कौन-कौन आ जाएगा ये आपको अब बताना है। रेंज में कौन-कौन आ जाएगा ये आपको बताना है। तो रेंज में सारा के सारे कौन आ गए हैं, रियल नंबर आ गए, ठीक है। रेंज ऑफ एफ क्या है आपकी, सारी की सारी रियल नंबर है, ठीक है। अब आप क्या देख पा रहे हैं, x such that f x equals to one, ऐसे x जिनके लिए एफ एक्स की वैल्यू कितनी है वन, तो आप देख पा रहे हैं कि जीरो के लिए ही केवल वन आएगा, इसके अलावा और किसी के लिए नहीं आएगा। तो ये आ गया आंसर जीरो, यानी वो एक्स कौन है, वो एक्स है केवल जीरो, जिसके लिए एफ एक्स की वैल्यू क्या हो जानी है, वन हो जानी है, ठीक है। अब अगर बात करें f x plus y equals to f x into f y है या नहीं, तो देखिए ज़रा निकाल करके, एफ एक्स प्लस वाई की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी टू की power x plus y, x की जगह पर एक्स प्लस वाई रख दिया तो यहाँ पर भी एक्स की जगह पर एक्स प्लस वाई रख दिया। इसको मैं लिख सकता हूँ टू की पावर एक्स इंटू टू की पावर वाई, अलग अलग। टू की पावर एक्स का मतलब होता है एफ एक्स और टू की पावर वाई का मतलब होता है एफ वाई। आगे बात, यानी कि एल एच एस लेके चले थे और आर एच एस आ गए, तो ये कैसे हैं, बराबर हैं। चलिए ये क्वेश्चन से आप काफ़ी चीज़ें सीख गए होंगे। आगे फिर से देखिए ज़रा, अब मेरे पास कोई क्वेश्चन है, मान लीजिए कि f equals to one comma one, two comma three, three comma five और फोर कॉमा सेवन ये एक function है या नहीं पहले तो यही पता करना है। और अगर function है और एफ एक्स को ए एक्स प्लस बी के बराबर लिखा जाए तो ए और बी की वैल्यू भी बता दीजिए। तो ध्यान दीजिए ज़रा, ये function है या नहीं पहले तो ये आपको पता करना है। तो ये आप पता कर लीजिए, इसको पता करना बहुत आसान है। कैसे आसान है कि उसकी मैपिंग होनी चाहिए, यानी आप यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से आगे वाले एलिमेंट्स को ले लीजिए, तो ये तो बन गया डोमेन वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब ये बन गया आपका कोडोमेन वन थ्री फाइव और सेवन। और देखिए किससे मैप कर रहे हैं, वन से वन को मैप हुआ है, टू को से थ्री को मैप हुआ है, थ्री से फाइव को मैप हुआ है और फोर से सेवन को मैप हुआ है। तो ऐसा तो नहीं है कि क्या डोमेन एक ही कोई एलिमेंट खाली है, नहीं खाली है। क्या ऐसा तो नहीं है कि एक ही इमेज की कोई दो प्री इमेज एग्जिस्ट कर रहे हों, ऐसा भी नहीं है, ठीक है ना। तो एक एलिमेंट से कोई दो इमेज नहीं बन रहा है, एक का एक से ही बन रहा है, तो इसका मतलब ये function तो है। अब function है तो आप इसके हिसाब से वैल्यू फाइंड कीजिए ए और बी की, ज़रा लगाइए। अगर मैं यहाँ से वन को मैप करता हूँ तो एफ एक्स की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, वन, यानी कि एक्स इक्वल्स टू वन पर एफ एक्स की वैल्यू कितनी है, वन। लगाइए ज़रा इसी इक्वेशन में एफ एक्स की वैल्यू है वन और एक्स की वैल्यू है वन, तो a plus b equals to one, ये आपका एक इक्वेशन तैयार हो गया, ठीक है। अब दूसरी पर देखिए एफ एक्स की वैल्यू है थ्री और एक्स की वैल्यू है टू, लगा दीजिए, यानी three equals to two a plus b, ये इक्वेशन बन गई आपकी सेकंड। इनको सॉल्व कर लीजिए, मान लीजिए हमने इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये माइनस का टू बचा, ये माइनस का ए बचा, तो ए की वैल्यू आ गई है टू और ए की वैल्यू टू को आप लगाएंगे तो बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस के one. These are the correct answer of this question. चलिए आगे देख लेते हैं कुछ। अब मेरे पास कोई सेट है एक्स जिसमें है ए बी सी और डी, ठीक है। तो आपको बताना है कि नीचे आर वन और are to दो डिफाइन किए गए, इनमें से कौन से function है, B comma A, A comma B, C comma D और ए कॉमा सी। एक तो ये है, एक है A comma D, D comma C, B comma B और सी कॉमा सी। <clears throat> दोनों को आप जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन सॉल्व करें तो आप वेन डायग्राम से बना लें। मैंने एक बना लिया डोमेन, एक बना लिया कोडोमेन। आगे आगे एलिमेंट लिख लीजिए। आगे वाले एलिमेंट्स हैं आपके बी है, ए है, सी है और फिर से ए आ गया, तो लिखने की दोबारा ज़रूरत नहीं है, ये ए ही है। अब मैपिंग देखिए, बी हो रहा है मैप ए पर, ए हो रहा है मैप बी पर, सी हो रहा है मैप डी पर, और वापस से ए मैप हो रहा है एक और नए एलिमेंट सी पर। ये कंडीशन बेकार है, यानी कि डोमेन के एक ही एलिमेंट की दो इमेज जो कि नहीं होनी चाहिए थी, इसका मतलब ये function नहीं है। दूसरे का बनाकर देख लेते हैं, इसमें ए आ रहा है, डी आ रहा है, बी आ रहा है और सी आ रहा है। ए मैप हो रहा है डी पर, डी मैप हो रहा है सी पर, बी मैप हो रहा है बी पर और सी मैप हो रहा है सी पर। तो अभी देखिए सी को फिर से नहीं लिखेंगे, बल्कि क्या करेंगे इसके लिए, सी मैप हो रहा है सी पर। ऐसा कंडीशन हो सकती है, यानी डोमेन के किन्हीं दो एलिमेंट की एक इमेज तो हो सकती है, लेकिन एक ही एलिमेंट की दो इमेज नहीं हो सकती। इसका मतलब ये क्या है, function है। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको function और मैपिंग क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं काइंड्स ऑफ मैपिंग। ठीक है, यानी कि काइंड्स कह लीजिए या टाइप कह लीजिए ऑफ मैपिंग, प्रकार की बात कर लेते हैं। अब प्रकार को अच्छे से समझना क्योंकि उसी पर सवाल ज़्यादातर आते हैं। सबसे पहले आती है ऑन्टो, या इसको कहते हैं सर्जेक्टिव। हिंदी में बहुत खतरनाक नाम होते हैं इनके, सर्जेक्टिव मैपिंग। मैं आगे मैपिंग नहीं लगा रहा हूँ बार बार। आच्छादक, ठीक है, नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा, एक ही वीडियो में हमारी कोशिश रहती है पूरा टॉपिक फिनिश हो जाए। ठीक है, अब कैसे होते हैं ये समझ लीजिए, यानी कि मैपिंग एफ का ए टू बी ऑन्टो कहलाएगा यदि इसके कोडोमेन का प्रत्येक एलिमेंट डोमेन के किसी न किसी एलिमेंट का इमेज होता है, यानी ए, ये बी, यहाँ मान लीजिए ए बी सी, यहाँ मान लीजिए वन टू थ्री, ए का ए के साथ, बी का टू के साथ, सी का थ्री के साथ, या यूँ कह लीजिए कि एक और डी है मेरे पास तो डी भी थ्री के साथ हो गया। तो ये आपका कहलाएगा ऑन्टो। ऑन्टो का मतलब हो गया कि जो कोडोमेन है इसका कोई एलिमेंट खाली नहीं बचना चाहिए। डोमेन का तो कभी भी कोई एलिमेंट खाली होगा ही नहीं, अगर खाली हो गया डोमेन का एलिमेंट तब तो वो function ही नहीं है। कोडोमेन का भी खाली हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, तो जिस वक्त खाली नहीं है उस वक्त हम इसको कहेंगे ऑन्टो या सर्जेक्टिव। ठीक है, क्या कहेंगे हम, ऑन्टो या surjective. O for officer, officer को हम सर कहते हैं, सर से बना है सर्जेक्टिव। ठीक है, चलिए इसको याद करने की मैंने आपको ट्रिक बता दी, क्योंकि ये दो तीन शब्द हैं बाइजेक्टिव, सर्जेक्टिव, तो वो आपको याद रखने होंगे। तो ये हो गया आपका ऑन्टो या <clears throat> आच्छादक या सर्जेक्टिव। ठीक है, अब दूसरा एक इसका प्रकार आता है सेकंड वो आता है इनटू, इनटू मैपिंग, या हिंदी में उसको कह सकते हैं अंतःक्षेपी, अंतःक्षेपी। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों से भी मेरा कहना है कि वो कुछ शब्द ज़रूर ऐसे ही याद कर लिया करें हिंदी के भी, ताकि कभी उनसे कोई ऐसा बच्चा जो हिंदी माध्यम का है, कमज़ोर है, आर्थिक रूप से पिछड़ा हुआ है और वो आपसे मदद चाह रहा है, आप जानते हैं इनटू मैपिंग क्या होती है, बहुत अच्छे से बता सकते हैं, लेकिन उसने पूछा आपसे कि अंतःक्षेपी समझा दो, अब आप कह रहे हैं कि नहीं हमको नहीं आता, तो आपके साथ भी ऐसी घटना ना हो, तो इसके लिए आप लोग भी थोड़े से ये टेक्निकल वर्ड्स को ज़रूर आप लोग हिंदी में याद रखा करें। चलिए बात करते हैं इनटू मैपिंग की। तो इनटू मैपिंग में क्या होता है कि कोई भी एफ मैपिंग है जो ए से बी पर मैपिंग कहला रही है और उसमें कोडोमेन के ऐसे एलिमेंट हैं जो डोमेन ए के इमेज नहीं है। अभी अभी जैसे मैंने बात की, ये ए है, ये बी है, मान लीजिए इसमें है one two three four five, इसमें है A B C D E, ठीक है। वन का ए के साथ, टू का बी के साथ, थ्री का सी के साथ हो गया, फोर का भी सी के साथ हो गया, फाइव का डी के साथ हो गया, अभी एक एलिमेंट बाकी बचा है। तो इसका मतलब कोडोमेन में जब एलिमेंट खाली रह जाएगा, जो किसी की इमेज नहीं बन रहा होगा, तो ऑब्वियसली बात है कि वो कैसा कहलाएगा, इनटू मैपिंग कहलाएगा। अभी अभी बोला कि जब ये खाली नहीं होगा, ये एलिमेंट नहीं होगा, यानी सारे भर गए हैं, कोई किसी न किसी की इमेज है तो वो ऑन टू, और अगर नहीं है, खाली है, तो वो क्या कहलाएगा, इनटू मैपिंग कहलाएगा, ठीक है। अब अगर ये आपको चेक करना हो, क्या चेक करना हो, इनटू और ऑन टू, ये चेक अगर आपको करना हो तो चेक करने के लिए क्या प्रोसेस होती है। सबसे पहले कोई एक let y belongs to B, यानी कि कोडोमेन का कोई एक अपना एलिमेंट ले लीजिए और उसको एफ एक्स इक्वल्स टू रख दीजिए, ठीक है। इसको सॉल्व करिए और एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए वाई के टर्म में, एक्स की वैल्यू वाई के टर्म में, ठीक है। और जब एक्स की वैल्यू वाई के टर्म में आ जाएगी तो उसको आप नया function एक जी वाई कह दीजिए। अब आपको क्या दिखाना होगा कि y belongs to be के सभी मानों के लिए, for all y belongs to B, x equals to जो जी वाई है, ये जो जी वाई है वो कहाँ होना चाहिए, ये बिलोंग्स टू करना चाहिए ए में, ठीक है। यानी कि अगर ऐसा है तब तो क्या हो गया, ऑन टू हो गया, और अगर नहीं है तो फिर इन टू हो गया। चलिए आगे जब सवाल करेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। अब नंबर थर्ड आता है वन वन, या इसको कहते हैं हिंदी में एक एकी, ठीक है। एक नाम और है इसका इंजेक्टिव।
इंजेक्टिव, ठीक है। इसको भी याद करने के लिए कभी-कभी बच्चे भूल जाते हैं सर कैसे, तो वन होता है ये, और ये वन जो आप ऐसे लिखते हैं इसका मतलब हो जाता है इंजेक्शन, उसकी सुई, इंजेक्शन की सुई ऐसी ही होती है और इंजेक्शन से बना इंजेक्टिव, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रहेगा। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी वही सिंपल सी बात है क्या कि डोमेन होगा, कोडोमेन होगा। मान लीजिए A B C one two three, एक का एक के साथ ही इमेज बनेगी, ठीक है, तो वो कहलाता है आपका वन वन, एक एलिमेंट का एक के साथ ही इमेज बनेगी। दूसरा आता है फोर्थ में मैनी वन, बहु एककी, बहु एककी, ठीक है। इसमें क्या हो जाता है, इसमें अभी वाला जैसे कि हमने लास्ट में बताया था ए बी सी है मान लीजिए, और ये वन टू थ्री है, तो ए का भी वन है और बी का भी वन है, सी का टू हो गया, तो ये क्या किसमें कहलाएगा, बहु एकैकी कहलाएगा, ठीक है, मैनी वन। चलिए, अगर आपको वन वन या मैनी वन ये चेक करना हो या प्रूफ करना हो किसी सवाल में, तो उसके लिए क्या तरीका है, आप for all x one and x two, for all x one and x two जो कि कहाँ के होंगे, डोमेन के होंगे, एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू रख लीजिए, इनको सॉल्व करिए और लास्ट में देखिए क्या एक्स वन बराबर एक्स टू आया, अगर यस तब तो आप कह सकते हैं कि ये वन वन है, ठीक है, और अगर आ, नहीं आ रहा है ये बराबर तो आप कह सकते हैं कि ये मैनी वन है, ठीक है। ये मैं मेथड भी आपको बताते चल रहा हूँ जिससे कि आप आगे सवालों को प्रूफ कर सकें। ये चार हो गई जो मेजर हैं। अब इन चारों के मिक्सअप से और नहीं बनाते हैं हम, क्या पांचवा आएगा देखिए, ये बनेगा one one and onto, one one भी है और ऑन टू भी है, यानी एकाकी भी है और आच्छादक भी है। इसको एक दूसरे नाम से भी जानते हैं बाइजेक्टिव। बाइजेक्टिव को याद करना बहुत आसान है, वन वन भी है और ऑन टू भी है, यानी कि कितने ओ हो गए, दो ओ हो गए, और दो का मतलब क्या होता है बाई, तो बाइजेक्टिव हो गया, ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो वन वन भी होना चाहिए और ऑन टू भी होना चाहिए, तो इसके लिए वही सिंपल सी बात है कि वो वन वन की भी कंडीशन फॉलो कर रहा हो और ऑन टू को भी कर रहा हो, यानी वन का वन का मतलब एक का एक के साथ ही हो और बी में कोई भी खाली ना हो, ठीक है। इसके बाद आता है सिक्स वाला, तो सिक्स में क्या बन जाएगा, वन वन और इंटू, इसमें क्या हो जाएगा, वही ए और बी है, एक का एक के साथ तो है लेकिन इसमें अभी भी कोई ना कोई एलिमेंट खाली है, ठीक है, एक एलिमेंट अभी भी खाली है, लेकिन मैपिंग कैसी हो रही है, सिंगल से सिंगल पर ही हो रही है, वन टू वन ही हो रही है, तो ये कहलाएगा वन वन इंटू, और ये था जिसमें खाली नहीं बच रहा था कोई कोडोमेन में, तो वो कहलाएगा वन वन ऑन टू, ठीक है।
चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। सातवां आता है आपका मैनी वन और ऑन टू, और आठवां क्या आ जाएगा फिर, मैनी वन और इन टू। इसमें भी बहुत सिंपल सी है, क्या, मैनी वन की और ऑन टू की, मैनी वन की और इन टू की, ये कंडीशन होल्ड होनी चाहिए। मैनी वन का मतलब साफ है, वन टू थ्री फोर, ये हो गया आपका ए बी सी, वन का भी ए के साथ, टू का भी ए के साथ, ये देखिए मैनी वन हो गया, ठीक है, ये मैनी वन तो हो गया। अब यहाँ थ्री का बी के साथ, फोर का सी के साथ, यानी को डोमेन का कोई एलिमेंट खाली नहीं है तो ऑन टू हो गया, तो मैनी वन और ऑन टू। ऐसे ही अगर इसमें बात करते तो वन टू थ्री फोर, यहाँ हो गया मान लीजिए A B C D, one का ए के साथ, टू का ए के साथ, थ्री का बी के साथ, फोर का सी के साथ, डी खाली रह गया, तो यानी जब एलिमेंट खाली रह जाएगा तो वो मैनी वन इन टू हो गया, ठीक है। तो ये हो गए आठ प्रकार। इसके अलावा भी तीन प्रकार और मिलते हैं देखने को, तो उससे पहले मैं आपको एक उदाहरण से ये सारी बात कह देता हूँ ताकि आपको ये आठ मैपिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझ में आ जाए। सपोज कीजिए कि आप एक क्लास में बैठे हैं, ठीक है, और क्लास में कुछ चेयर्स हैं और स्टूडेंट्स को उस पर बैठना है, ठीक है। तो अब जो चेयर पर जब स्टूडेंट्स बैठते हैं तो ये जो हमने मान लिया है कि चेयर्स पर स्टूडेंट का बैठना एक मैपिंग है। अब देखिएगा चार स्थितियां कौन-कौन सी बन सकती हैं। क्या जितनी कुर्सियां हैं, चेयर हैं, और उतने ही कितने हैं, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, और एक चेयर पर एक स्टूडेंट बैठा है, तो ये आपकी कंडीशन क्या कहलाएगी, वन चेयर वन स्टूडेंट, यानी वन वन। कैसी हो गई है ये, वन वन, एक एक ही हो गया, ठीक है। और अगर क्या कर दें अब इसी में, अगर कुर्सियों की संख्या जो है वो छात्रों की संख्या से कुछ अधिक हो जाए तो इसका मतलब हो जाएगा कि सभी छात्र अलग-अलग कुर्सियों पर तो बैठे हैं, लेकिन कुछ कुर्सियां क्या हैं, खाली हैं, तो वो क्या हो जाएगा, वन वन इन टू हो जाएगा, ठीक है। और खाली ना रहे तो वो वन वन ऑन टू भी हो गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर कुर्सियां पड़ जाएं कम, अब दो या तीन छात्र जो हैं वो एक चेयर पर बैठ जाएं, तब क्या हो जाएगा, मैनी वन, और कोई कुर्सी खाली ना रहे तब ऑन टू हो गया। और मैनी वन के साथ साथ अगर कुर्सी भी खाली है तो फिर वो क्या बन जाएगा, इन टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप इस एग्जाम्पल से, चेयर के एग्जाम्पल से, स्टूडेंट के एग्जाम्पल से इसको अच्छे से समझ सकते हैं। ये दिमाग में आपके अच्छे से बैठ जाना चाहिए। इसके अलावा तीन और मैपिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट है, number nine, that is identity mapping. Identity mapping, आइडेंटिटी मैपिंग में क्या होता है, एफ ए से ए में कोई आइडेंटिटी मैपिंग कहलाता है यदि एफ सेट ए के ईच एलिमेंट को स्वयं से ही संबद्ध करता है। ठीक है, इसका मतलब साफ हो जाएगा कि for all x belongs to A F x कौन हो जाएगा, वही एक्स हो जाएगा। ठीक है, खुद से ही मैप कर रहा होता है तो वो कहलाता है आपका आइडेंटिटी मैपिंग। ठीक है, इसमें क्या होता है, ज़्यादातर डोमेन और कोडोमेन सेम होते हैं और इमेज भी उसी के बराबर बन रही होती है। जैसे कि ये वन का वन, टू का टू, थ्री का थ्री, खुद से ही मैप कर रहा होगा। ठीक है, यानी relation में भी आप देखते थे ना, जो रिफ्लेक्सिव रिलेशंस वाले होते थे वो सब के सब यही होते हैं। यही वजह है, क्या नोट कर लीजिएगा इसको। पहली बात तो ये कि जो आइडेंटिटी मैपिंग है ये हमेशा कैसी होती है, वन वन और ऑन टू होती है। ठीक है, आइडेंटिटी मैपिंग हमेशा वन वन और ऑन टू होती है और इसको आइडेंटिटी मैपिंग को आई ए से प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं दस, कांस्टेंट मैपिंग। कांस्टेंट मैपिंग में जहां ये वन का वन, टू का टू, थ्री का थ्री, यानी अलग अलग बदल रहा था, यानी F x equals to x हो रहा था, वहां पर ये क्या हो जाएगा, एफ अगर ए टू बी में कहीं मैप कर रहा है तो for all x belongs to A F x जो है वो किसी कांस्टेंट टर्म सी पर, यानी बी में केवल और केवल एक ही एलिमेंट रह जाता है आपके पास रेंज के रूप में, और वो आपका कहलाता है सी। ठीक है, ये हमेशा कैसा होता है, एक एकल समुच्चय होता है, इसका जो कोडोमेन होता है वो एकल समुच्चय होता है। ठीक है, सिंगलेटन सेट होता है, ये आपको याद रखना है। ये कुछ भी हो सकता है, ये वन वन भी हो सकता है, ये ऑन टू भी हो सकता है, ये मैनी वन भी हो सकता है, इन टू भी हो सकता है, ये कुछ भी बन सकता है। ठीक है, इसके अलावा एक मैपिंग और आपको देखने को मिलती है, वो है इक्वल, इक्वल मैपिंग। ठीक है, समान प्रतिचित्रण कह सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि मान लीजिए एफ ए से बी पर मैप कर रहा है और जी जो है वो इस प्रकार है कि बी से सी पर या ए से ही बी पर मान लीजिए कर रहा है, दो function अलग अलग हैं, एफ बी और जी पर। तो for all x belongs to A, देखिए एक बात बहुत अच्छे से सुन लीजिए और समझ लीजिए, जब फॉर ऑल की बात की जाती है तो वो नेसेसरी कंडीशन हो जाती है, और जब फॉर ऑल की बात नहीं हो रही होती है तो वो सफिशिएंट कंडीशन कहलाती है। तो necessary condition is very important, इसको कभी भूलिएगा नहीं, छोड़िएगा नहीं। तब for all x belongs to A के लिए हम कह सकते हैं f x equals to g x, और ऐसी मैपिंग को हम कह सकते हैं इक्वल मैपिंग। ठीक है, इसमें क्या होता है कि हमेशा जो डोमेन है दोनों फंक्शंस का वो बराबर होता है, और कोडोमेन की बात करें तो वो भी दोनों आपस में बराबर होते हैं, और इस प्रकार से हम उनकी मैपिंग को भी समान कह सकते हैं।
ठीक है, चलिए अब मान लीजिए मेरे पास एक एग्जाम्पल है, एक एग्जाम्पल से कुछ क्वेश्चन देखते हैं। मान लीजिए एफ है मेरे पास जो are to are define है और इस प्रकार से डिफाइन है कि एफ एक्स की वैल्यू है फोर एक्स प्लस थ्री। पता करना है कि क्या ये वन वन है, तो मैंने बताया था कि आप कोई भी ले लीजिए, let x one x two belongs to कहाँ से कर रहे हैं, आर से कर रहे हैं, रियल नंबर से, ठीक है, डोमेन से ले लिए। और इसके लिए आपने क्या ले लिया है, एफ एक्स वन बराबर है एफ एक्स टू के। लगाइए वैल्यू को तो four x one plus three और ये हो जाएगा four x two plus three. अब थ्री से थ्री माइनस हो जाएगा तो फोर एक्स वन बराबर फोर एक्स टू, फोर से डिवाइड कर देंगे तो एक्स वन बराबर एक्स टू, ये आ गए बराबर। आपको function बराबर लेके चले थे, उनके एलिमेंट्स भी बराबर आ गए हैं, इसका मतलब ये कैसा है, वन वन है। अगर ये नहीं आते बराबर तो हम कह सकते थे इसको क्या, कि ये वन वन नहीं है, ठीक है, यानी मैनी वन है। तो ये बात आपके समझ में आ गई है। इसी के साथ साथ अगर कोई भी function है जो n से n में डिफाइन करता है तो टू एन प्लस वन टाइप के जितने भी function होंगे वो सब वन वन होते हैं, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। दूसरा मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर f आर प्लस से आर में डिफाइन करें हम, आर प्लस का मतलब सारे के सारे पॉजिटिव रियल नंबर जिसमें जीरो नहीं आएगा, ठीक है, तो यानी कि one two three four zero, क्योंकि ना तो पॉजिटिव माना जाता है ना नेगेटिव, इसलिए वो भी नहीं आएगा। सारे के सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स कहाँ डिफाइन हो रहे हैं, आर पर डिफाइन हो रहे हैं। तब एफ एक्स बराबर लॉग एक्स, ये भी आपका कैसा हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने डायरेक्ट कुछ लिख रहा हूँ रिजल्ट जो आप आ, कर सकते हैं इनको। ऐसे ही अगर मैं एफ आर से आर प्लस पर डिफाइन करूँ, ठीक है, रियल नंबर से पॉजिटिव रियल नंबर पर, तो f x equals to e की पावर एक्स, ये एक ऐसा function कहलाएगा जो क्या होगा, एक एक ही होगा, यानी कि वन वन होगा, ठीक है। तो ये आशा करता हूँ आपको ये दोनों बातें समझ में आ गई होंगी। आप लोग करके देखिएगा इन क्वेश्चंस को तो आपको अच्छा भी लगेगा। अब एक और क्वेश्चन देखिएगा ज़रा, f such that n to N, ठीक है, और एफ एन दे रखा है मुझे n square plus n plus one. आपको बताना है कि ये वन वन है लेकिन ऑन टू नहीं है, ठीक है। क्या प्रूफ करना है, वन वन तो है और ऑन टू नहीं प्रूफ करना है, ये सवाल है। तो कैसे प्रूफ करेंगे, आप देख पा रहे हैं कि एफ वन की अगर मैं वैल्यू निकालूं तो ये हो जाएगा, क्योंकि नेचुरल नंबर से शुरू हो रहा है तो जीरो से तो शुरू करूंगा नहीं मैं, तो वन से ही शुरू करूंगा। एफ वन की वैल्यू निकालूं तो मैं one plus one plus one यानी कि थ्री आ गया। एफ टू की वैल्यू मैं अगर निकालूं तो ये हो जाएगा टू का square plus two plus one यानी कि सेवन हो जाएगा। ऐसे ही एफ थ्री की वैल्यू निकालूंगा तो ये वैल्यू आ जाएगी नाइन और फोर थर्टीन यानी थर्टीन आ जाएगी ये वैल्यू। तो आप देख पा रहे हैं कि ये कैसे मैप हो रहा है, ये भी नेचुरल नंबर है, ये भी नेचुरल नंबर है, यानी ये ए है और ये बी है। यहाँ अगर मैं बात करूँ नेचुरल नंबर की तो one two three four five six seven eight सारे, और यहाँ मैं बात करूँ तो वन किस पर जाकर के मैप हो रहा है, वन टू छोड़ दीजिए थ्री पर जाके मैप हो रहा है, ठीक है। फिर फोर फाइव सिक्स सेवन, तो टू किस पर जाकर के मैप हो रहा है, सेवन पर जाके मैप हो रहा है। फिर ऐसे ही थर्टीन पर जाकर के मैप हो रहा है ये।
तो आप देख पा रहे हैं कि प्रत्येक एलिमेंट के लिए एक यूनिक और अलग इमेज तो मिल रही है, इसका मतलब ये वन वन तो हो गया। दूसरा, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स खाली भी रह जा रहे हैं जो इसकी प्री इमेज है ही नहीं, इसका मतलब ये ऑन्टो नहीं है। इसको आप लैंग्वेजकली भी लिख सकते हैं और जैसे मैंने आपको मैथमेटिकली सिखाया है वैसे भी आप कर सकते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूँ, आप बताइए इसको कि ये है या नहीं। F जो है वो n से n में ही डिफाइन है और इस प्रकार से डिफाइन है कि थ्री एन प्लस फाइव। आपको पता करना है कि ये एक एक ही है या नहीं और ऑन टू है या नहीं, यानी कि वन वन है या नहीं। और एक और ले लीजिए f n equals to n square, ठीक है। तो इसको भी पता करिए कि ये वन वन है या नहीं है, ऑन टू है या नहीं है। काफ़ी तक टाइप के मैंने एग्जाम्पल ले लिए। एक एग्जाम्पल मैं आपको ट्रिग्नोमेट्रिक का भी ले लेता हूँ। एफ मान लीजिए डिफाइन है रियल टू रियल पर और function इस प्रकार से दे रखा है जो कि है साइन एक्स, ठीक है। एक एक की यानी वन वन और ऑन टू की बात करें, देखिए वन वन प्रूफ कर लिया आपने तो मैनी वन अपने आप प्रूफ हो गया, वन वन है तो मैनी वन नहीं है और वन वन नहीं है तो मैनी वन है। ऐसे ही ऑन टू की बात कर रहे हैं, ऑन टू अगर आपने प्रूफ कर लिया तो वो फिर इन टू नहीं है और ऑन टू नहीं है तो फिर वो इन टू है। बहुत सिंपल सा है, ठीक है। अब आप जानते हैं कि जीरो कॉमा पाई जो है वो रियल नंबर में डिपेंड करते हैं। एफ जीरो की अगर मैं बात करूंगा तो वो जीरो आ जाएगा साइन जीरो पर, और एफ पाई की भी बात अगर मैं करूंगा तो साइन पाई की भी वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। तो आप यहाँ से देख पा रहे हैं क्या कि जो दो function की वैल्यू हैं यानी कि एफ जीरो और एफ पाई, ये दोनों तो बराबर हैं, लेकिन क्या जीरो और पाई बराबर हैं? नहीं है। इसका मतलब ये वन वन तो नहीं है। ऑन्टो की बात करें तो आप जानते हैं कि जो साइन एक्स है उसकी वैल्यू माइनस वन से लेकर के और वन के बीच में होती है, यानी कि लाई करती है माइनस वन से वन के बीच में। तो आप देख पा रहे हैं कि जब माइनस वन से वन के बीच में ही नंबर्स आएंगे और हम बात कर रहे थे रियल नंबर की डोमेन के, तो आपके माइनस वन से आगे यानी minus two, minus three, minus four और डॉट डॉट, ऐसे ही यहाँ वन से भी आगे two, three, four, five and dot dot, ये सारे एलिमेंट्स कभी भी किसी की भी प्री इमेज बनी नहीं रहे होंगे। यानी कि जब डोमेन और कोडोमेन बनाएंगे तो माइनस वन से वन के बीच में ही सारी इमेजेस बन रही होंगी, इससे ऊपर और इससे नीचे वो कभी भी यहाँ के किसी एक मेंबर की इमेज होंगी ही नहीं। इसका मतलब ये कैसा हो गया, ऑन टू नहीं है बल्कि कैसा है, इन टू है, क्योंकि कोडोमेन में एलिमेंट खाली बचेंगे जो इमेज नहीं बनेंगे। इसका मतलब ये आच्छादक नहीं है यानी ऑन टू नहीं है, ठीक है। ये बात आपके समझ में आ गई। अब एक और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास ए दे रखा है कोई सेट are, उसमें से थ्री को निकाल रखा है, बी कोई सेट दे रखा है आर, इसमें से वन को निकाल रखा है, ठीक है।
अब f जो है वो a से b पर मैप कर रहा है और इस प्रकार से मैप कर रहा है कि एफ एक्स की वैल्यू है x minus two upon x minus three. Proof करना है कि ये एक और ऑन टू है, ठीक है। तो एक के लिए बहुत सिंपल सी बात है कि मैंने एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू ले लिया और f x one x two ले लिया, तो x one minus two upon x one minus three बराबर x two minus two upon x two minus three. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे और सॉल्व करेंगे, अपने आप सॉल्व करिएगा तो ये एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जब प्रूफ करने को कहा है तो वो होगा ही। तो ये हो गया वन वन, ठीक है। मैं प्रूफ नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, आप लोग खुद इस कैलकुलेशन को कर लीजिएगा, आसान है। अब मैं प्रूफ कर रहा हूँ कि ये ऑन टू कैसे प्रूफ करेंगे मैथमेटिकली। तो हम क्या कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं। लेट कोई एलिमेंट्स है कहाँ का, वाई, कहाँ का, बी का, let y belongs to B, और हम क्या कह देंगे, एफ एक्स को किसके बराबर रख देंगे, वाई के। तो x minus two upon x minus three की वैल्यू हो गई है वाई। अब यहाँ से हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि ये यहाँ से चला जाएगा एक्स माइनस थ्री कहाँ चला जाएगा, राइट हैंड साइड में, कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर। अब इसको सॉल्व करेंगे और मुझे क्या निकालनी है, फाइनली मुझे x की वैल्यू निकालनी है। तो ये x minus two को छोड़ देता हूँ मैं, यहाँ ले आता हूँ वाई एक्स को, और ये टू चला जाएगा इधर और ये बन जाएगा माइनस के थ्री वाई। तो यहाँ से x की वैल्यू मेरे पास आ गई है, कितनी आ गई है, थ्री वाई माइनस के टू अपॉन वाई माइनस के वन, माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये आ गया, ठीक है। ये एक नया आपके पास क्या बन गया है, function बन गया है जी वाई का, ठीक है। अब आप देखिए कि ये y इक्वल्स टू वन के लिए तो परिभाषित होगा नहीं क्योंकि ये इन्फिनिटी बन जाएगा, ठीक है। और अब x equals to three y minus two upon y minus one, अगर इसकी value three y minus two upon y minus one की वैल्यू को अगर मैं थ्री रखता हूँ तो ऐसा करते ही थ्री वाई से थ्री वाई कट जाएगा, यानी कि कुछ बचेगा ही नहीं उसमें प्रूफ करने के लिए। तो ये असंभव सी बात है, असंभव सी बात है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये उन्हीं वैल्यूज़ के लिए है जिसकी वैल्यू ये थ्री नहीं होगी, और यही बात हमको डोमेन में कही भी गई थी। इसका मतलब साफ हो गया कि प्रत्येक y belongs to b के लिए x बराबर three y minus two upon y minus one कहाँ है, बिलोंग कर रहा है a में, ठीक है ना। यानी b का हमने मेंबर लिया कौन, y, और उसके लिए x जो है वो कहाँ में कर रहा है, लाई a में कर रहा है, वही हमको चाहिए था, यानी कि वो प्री इमेज है। इसका मतलब साफ हो गया कि ये कैसा है, ऑन टू function भी है, ठीक है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो हमने प्रैक्टिस कर लिए हैं, वन वन भी देख लिया, ऑन टू देख लिया, इन टू देख लिया। अब हम बात कर लेते हैं कुछ कंपोजिशन ऑफ मैपिंग की। कंपोजिशन ऑफ मैपिंग, प्रतिचित्रण का संयोजन, संयोजन कहते हैं इसको, ठीक है, संयोजन। चलिए अब मान लीजिए कि ए बी सी तीन वही नॉन एम्प्टी सेट हैं और एफ जो है वो ए से बी पर मैप कर रहा है और जी जो है वो बी से सी पर मैप कर रहा है, तब for all x belongs to A के लिए एक अवयव एफ एक्स कहाँ मॉम करेगा, बी में लाई करेगा, ठीक है। और प्रत्येक एफ एक्स बी के लिए फॉर ऑल एक जी ऑफ एफ एक्स एक नया अवयव कहाँ लाई करेगा, सी में लाई करेगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से इसको कैसे मैपिंग के रूप में कह सकते हैं, ये मान लीजिए ए का था और ये मान लीजिए बी का था और ये मान लीजिए सी का था। ए में अवयव था एक्स जिसने एफ पर मैप किया और एफ ने एक्स को मैप करके बना दिया एफ एक्स। अब एफ एक्स को जी ने मैप किया और उसको बना दिया जी ऑफ एफ एक्स। अब इसी को जब हम यहाँ से ए टू सी बात करेंगे सीधे सीधे, यानी एक मैपिंग ऐसी जो ए से कहाँ ले जा रही हो सी पर, तो वो बन जाएगा composition of two mappings that is G O F, G of F X, ठीक है। तो यानी कि जी ओ एफ इस प्रकार से मैपिंग हो जाएगी जो ए से कहाँ ले जा रहा है, सी पर ले जा रहा है। इसी को हम कंपोजिशन ऑफ मैपिंग कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक बात समझ में आ गई। इसी को अगर डेफिनेशन के रूप में कहना हो तो कैसे कह पाएंगे कि एफ ए से बी पर मैप कर रहा है, कोई मैपिंग है, जी कोई ऐसी मैपिंग है जो बी से सी पर मैप कर रहा है, तो एफ और जी का संयोजन यानी कि जी ऑफ एफ यानी गॉफ वो कैसे होगा, ए से सी में मैप करेगा, जो क्या करेगा ए के ईच एलिमेंट को सी के एक ईच एलिमेंट से और यूनिक एलिमेंट से क्या करता है, रिलेट करता है। यानी कि गॉफ ऑफ एक्स की वैल्यू जो हो जाएगी वो जी ऑफ एफ एक्स हो जाएगी for all x belongs to A, ठीक है। ये आपकी क्या हो गई, डेफिनेशन हो गई। अब आपको क्या याद रखना है इसमें, नोट कर लीजिएगा। क्या, नंबर एक, जब एफ और जी का संयोजन किया जाता है, कंपोजिशन किया जाता है गॉफ के लिए, तो उसके लिए आवश्यक होता है कि एफ की जो रेंज है, रेंज ऑफ एफ है, वो क्या होना चाहिए, जी के डोमेन के सबसेट के रूप में होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात है कि ये कम्यूटेटिव नहीं होता है, कम्यूटेटिव नहीं होता है, क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता, यानी कि फॉग और गॉफ जो है वो बराबर नहीं होंगे। तीसरी बात, ये एसोसिएटिव होता है, यानी सहचर्य नियम का पालन करता है, यानी एफ ऑफ जी पहले है और फिर एच है, ये बराबर होगा F of G of H के, यानी कि योग के सहचर्य नियम को तो ये पालन करता है, ठीक है, लेकिन किसका नहीं पालन करता है, कम्यूटेटिव का, क्रम विनिमय का पालन नहीं करता है। तो ये आप याद रखेंगे, कई बार सीधे सीधे nda वगैरह के क्वेश्चन में पूछ लिए जाते हैं।
अब दो इंपॉर्टेंट थ्योरम देख लेते हैं। पहली थ्योरम क्या है, अगर एफ ए टू बी और जी बी टू सी कैसे हैं, वन वन है और ऑन टू है, तो ऑब्वियसली बात है कि गॉफ ए टू सी भी कैसा होगा, one one and on to होगा। पहली थ्योरम ये याद रखिएगा। दूसरी थ्योरम, अगर एफ ए टू बी एक मैपिंग है तो एफ ऑफ आई ए यानी कि कौन सा हो गया, ये आइडेंटिटी मैपिंग हो गई, या आई बी ऑफ एफ या बराबर होगा एफ के, ठीक है। जहां पर आई ए और क्या है आई बी, वो दो क्या है, ए और बी पर आइडेंटिकल मैपिंग है, ठीक है। वो वापस क्या होगा, एफ के ही बराबर आ जाएगा अगर हम आइडेंटिकल मैपिंग के साथ कंपोजिशन कर रहे हैं तो, ठीक है। अब एक नया टॉपिक पढ़ते हैं, that is inverse mapping. Inverse mapping यानी प्रतिलोम प्रतिचित्रण, ठीक है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर सवाल कई बार आते भी हैं, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, हमको कुछ नहीं करना है। यदि कोई मैपिंग है एफ, वो ए से बी में डिफाइन है और सेट ए का कोई एलिमेंट एक्स है और वो बी के किसी एलिमेंट वाई से मिल रहा है, ठीक है। ये एक्स है और ये वाई है, एक्स किस पर मैप हो रहा है, वाई पर मैप हो रहा है एफ के थ्रू, ठीक है। तब तो वाई को एक्स का, वाई को एक्स का क्या कहते हैं, इमेज कहते हैं, और एक्स को वाई का क्या कहते हैं, एक्स को वाई का क्या कहते हैं, प्रतिलोम प्रतिबिंब कहते हैं, यानी एफ इनवर्स इमेज कहते हैं। यानी वाई से जब हम क्या कर रहे होंगे, एक्स को लेके जा रहे होंगे, तो कौन आ गया होगा, एफ इनवर्स आ गया होगा। यही आपकी इनवर्स मैपिंग कहलाती है, ठीक है। यानी कि if x belongs to A and y belongs to B, तो एफ इनवर्स को कैसे लिख सकते हैं, x equals to F inverse Y, ठीक है। इस प्रकार से लिखा जा सकता है। यानी कि जहां आप f x equals to Y लिखते थे तो उसी को आप एफ को इधर ले आएंगे इनवर्स के रूप में, तो एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, एफ इनवर्स वाई हो जाएगा। या यूं कह लीजिए कि f inverse y equals to सारे के सारे एक्स जहां से ए से हैं और इस प्रकार हैं कि एफ एक्स बराबर क्या होना चाहिए, वाई होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपकी कहलाती है इनवर्स मैपिंग। अच्छा, एक खास बात है, ये इनवर्स मैपिंग तभी डिफाइन हो सकती है जब एफ जो है वो वन वन हो और ऑन टू हो। एक ये बात जरूर याद रखिएगा, अगर function कैसा है आपका, वन वन मैपिंग कैसी है, वन वन है और ऑन टू है, तभी आपके पास इनवर्स मैपिंग जनरेट हो सकती है, ठीक है। अगर इनटू हुआ तो डोमेन के ऐसे एलिमेंट खाली हैं ना जिनकी कोई इमेज एग्जिस्ट ही नहीं करती है, वो प्री इमेज किसी की है ही नहीं, तो फिर ऑब्वियसली बात है कि उसके लिए प्रतिलोम यानी इनवर्स बैठेगा ही नहीं, मिलेगा ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। तो ये आपका इनवर्स हो गया। ध्यान देने वाली बात है कि एफ इनवर्स का जो रेंज होगा वो तो हो जाएगा एफ का डोमेन, और जो एफ इनवर्स का डोमेन होगा वो बन जाएगा आपका एफ का रेंज, ठीक है। ये दो बातें आपको याद रखनी है। अब इसकी एक दो कुछ थ्योरम होती हैं इंपॉर्टेंट, तो वो देख लीजिए। यानी कि अगर एफ कोई इस तरह से मैपिंग डिफाइन है जो कि वन वन भी है और ऑन्टो भी है, तो F inverse B to A जो है वो भी कैसी होगी, वन वन और ऑन्टो होगी, ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है। दूसरा होता है कि अगर एफ जो है वो ए टू बी ऐसी तरह से डिफाइन है कि वो वन वन और ऑन्टो है, तो एफ ऑफ एफ इनवर्स, ध्यान दीजिएगा कंपोजिशन किसका कर रहे हैं, एफ का और एफ इनवर्स मैपिंग का, वो क्या हो जाएगा, आइडेंटिकल हो जाएंगे। या एफ इनवर्स ऑफ एफ करोगे तो वो आई ए इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। यानी कि इनका कंपोजिशन क्या हो जाता है, आइडेंटिकल मैपिंग बन जाती है, ठीक है। आ, एक और एक रिजल्ट इसका थ्योरम आता है, ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, एक तीसरा एक थ्योरम के रूप में याद कर सकते हैं कि यदि एफ जो है वो ए से बी पर मैप हो रहा है और जी जो है वो बी से सी पर मैप हो रहा है, और ये कैसे हैं, वन वन है और ऑन्टो है, तब गॉफ का inverse F inverse of G inverse के रूप में एक्सप्लिसिट हो सकता है, ठीक है। तो ये आपके इनवर्स से रिलेटेड हो गए। अब इसमें कई बार क्वेश्चन छोटे मोटे आ जाते हैं कि एफ एक्स इक्वल्स टू है टू एक्स और जी एक्स इक्वल्स टू है एक्स स्क्वायर प्लस टू, तो फॉग एक्स निकालिए, गॉफ एक्स निकालिए। तो ये सिंपल से सवाल है, इसमें कोई ज़्यादा बताने की बात नहीं है। फॉग एक्स का मतलब है एफ ऑफ जी एक्स, यानी पहले जी एक्स को एफ एक्स में रख दीजिए, यानी एक्स स्क्वायर प्लस टू पर एफ एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, यानी two times of x square plus two, ये आंसर हो गया। गॉफ की बात करें तो जी में एफ एक्स को रख दीजिए पहले एक्स की जगह पर, तो जी ऑफ टू एक्स हो जाएगा। अब यहाँ एक्स की जगह पर इसको रख दीजिए, यानी टू एक्स का स्क्वायर प्लस टू, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो गॉफ और फॉग के कोई ज़्यादा बड़े सवाल नहीं होते, प्रैक्टिस ज़रूर आप लोग करते रहिएगा। तो इस तरीके से मैं समझता हूँ कि आपका इन्वर्स भी ख़त्म हो गया है, इन्वर्स ऑफ मैपिंग। और सवाल ज़रूर आप लोग करते रहिएगा। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये जो जो हमने सवाल किए हैं इनसे कुछ ना कुछ समझ में आ ही गए होंगे। और ये जो वीडियो आपकी रही है ये आपको फंक्शंस के बारे में अच्छे से पूरी तरह से डिफाइन की गई होगी। बिल्कुल शुरू से शुरू करते हुए हर चीज़ को मैंने डिफाइन करते हुए आपको बताया। हाँ, क्वेश्चंस ज़रूर आप लोग ये कहते होंगे कि कम करा रहे हैं, तो क्वेश्चंस को लाइव क्लासेस में हम लोग डिस्कस करेंगे। एक और कोई वीडियो कभी इस प्रकार से सवालों को ही हम लेकर के आ सकते हैं कि जिसमें केवल सवाल ही सवाल कर रहे होंगे। लेकिन revision में मैं समझता हूँ कि revision अलग चीज़ है और प्रैक्टिस क्वेश्चन अलग चीज़ है। तो revision का मतलब होता है इस पूरे चैप्टर को हम एनालिसिस करते हुए क्या-क्या उस चैप्टर में है, किस-किस तरह से हमें करना होता था वो हम जान लें। प्रैक्टिस आप ही को करनी है, क्योंकि प्रैक्टिस में जितने सवाल आप करेंगे उससे आ, कम ही हम करा पाएंगे, वो बात नहीं है, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़रूर आप लोग करते रहिए। प्रैक्टिस सेट ले लीजिए या बुक्स ले लीजिए, टेक्स्ट बुक से ही आपके प्रैक्टिस सेट काफ़ी अच्छे से हो जाएंगे।
तो इसी प्रकार से आप लोग पढ़ते रहिए। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग इसी प्रकार हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद।